Hello dear students, welcome to ATP Star Learning Platform guys ATP Star Learning Platform में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ So dear students, ये वीडियो, आज का ही जो ये वीडियो इसमें बहुत ही important बात करने वाले है guys जैसे कि आप सभी जानते हैं, अच्छे से अब JMAs 2020 का pattern जो है वो change हो चुका है और काफी interesting pattern है जिसमें 75 questions हमारे पास आएंगे 75 में से आप देख सकते हो, total 15 questions जो होंगे, वो numerical type होंगे यानि उनकी जो answer आएगा, numerical value आएगा, अब exactly वो value integer वाला होगा, 0 to 9 रहेगा या points में होगा, ये details अभी disclose नहीं की गई हो सकता है, आगे NTA का clarification आए अगर आएगा तो guys, मैं बहुत जल्दी आपको उसके बारे में भी बताऊंगा, जैसे ही वो आए, ठीक है ना, लेकिन हम assume कर रहे हैं कि कुछ भी हो सकता है, numerical can be integer, it can be 4.5, ठीक है न, क्योंकि on screen keyboard हो सकता है, just like J advanced, okay dear students, so now the challenge is कि chemistry में, अगर हम chemistry की बात करें, तो chemistry में हमारे 15 questions हमारे पास है, आप समझ रहे हो ना, काफी significant percentage है यारी है, काफी significant percentage है, यानि 20% out of 75 15 questions है, तो 20% हो गया guys, got it, ठीक है, तो पहली बात अगर मैं करूँ आपको, पहली बात बताऊंगा, देखो, सबसे पहले, जिनको, जिन जो students जी advanced की तैयारी कर रहे थे, उनने शायद ये questions फिर भी किये हुए, लेकिन आप में से जिनने ऐसे questions कम किये हैं, तो आप समझ रहे हो ना, numerical questions तो आपने हमेशा board की preparation में भी और किये ही होते हैं, ठीक है, तो point is that, कि सबसे पहले start with the basics, basics महला कैसे questions, जो NCRT के पीछे भी दिये होए होते हैं guys, वो questions से आपको start करना है, ठीक है आपको types identify करने होंगे, जैसे for example, physical, organic, inorganic, physical chemistry पे तो numericals भरे पड़े हैं, बहुत तरह तरह के numericals अवेलेबल हैं, इतनी सारी books अवेलेबल हैं, उनसे आप कर सकते हो, subjective questions कर सकते हो, ठीक है ना, जैसे physical के अगरम बात करने हैं, तो RC, मुगर जी, P, बहादर, किसी से भी आप कर जाइए, तो अब समरे हो, अब physical chemistry में तो practice होई जाएगी, लेकिन ये मत सोचना कि inorganic और organic chemistry में questions नहीं आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं, organic chemistry में आप से पूछ सकता है कि वहीं compound दे दिया, मालो 15 compound दे दिया, पूछ लिया कि कौन से इसमें से alcohol हैं, जो positive locust test देंगे, या कौ उनसे Liberman Nitroso test देंगे, इस तरह के questions भी आ सकते हैं, उसके अलावा अगर inorganic की बात करें, सोचते हैं, numerical कहां से आएंगे, बिल्कुल possible है, chemical bonding में पूछ सकता है, आप से वो क्या पूछ सकता है, how many of them will have the pyramidal shape, कौन सी linear नहीं है, कौन सी distorted है, किसमें unpaid electron present है, नहीं है, इस तरह क question guys, J advance में आते ही है, तो यहां पे भी बिल्कुल आ सकते है, तो सनी की सिर्फ, you know, physical में ही numerical होंगे, organic में, inorganic में भी numerical होने वाले हैं, समरें आप सभी guys, तो जहां तक organic की बात है guys, जो मेरी upcoming book है, मैंने आपको कई पर बताया भी है, काफी time से काम चल रहा है, तो we are planning की इस month वो launch हो जाएगी, ठीक है न, तो जो book है guys, उस book के अंदर problem solving है, तो उसके अंदर काफी सारे integer वाले questions आपको मिल जाएगे, काफी सारे, तो that will be a very good pool, उसमें organic chemistry, book will be of organic chemistry, अभी के लिए organic की आएगी, है न, बाद में physical inorganic की बाद में आएगी, पर अभी organic की आएगी, तो guys, ज दिखा है, बहुत बार क्या करते हैं, हम calculator का use कर लेते हैं, नहीं मिलेगा है calculator आपको, अपने दिमाग का use करो, ठीक है न, habit डालो कि पूरा calculation complete करना है, और जहां तक physical chemistry है, उसमें units का बहुत ध्यान रखना है, यार, calculation में हम बहुत बहुत क्यों गलतिया करते हैं, तो अब complete question solve करो, easy से start करो, complete करो, यहीं की answer तो आई जाएगा, नहीं, answer आपको निकालना है, end तक निकालना है, और units का बहुत बहुत ज़ादा दिहार नठना है, guys, okay dear students, अगली important बात, जह advance के जो previous year के questions है, वो भी ठीक ठाक level के, जो बहुत ज़ादा tough हैं, उनको आप छोड़ सकते हो ठीक है, उसके अलवा, जो अमारी app है, app को आप जानती है, यह ATP star, है ना, अगर आपने अब तक download नहीं की, guys, तो वीडियो के description में दिया हुआ है link, आप अभी के अभी उसको download करें, उसके अंदर भी आपको इस तरह के questions ज़रूर मिल जाएंगे, guys, इस तरह के questions ज़रूर मिल ठीक है, ठीक है न, नए pattern के हिसाब से, और test देने के बाद उसको analyze ज़रूर करो, कि गलती कहां हो रही है, guys, okay dear students, तो इस सारी बातों का ध्यान ज़रूर रखना है, start basics, basics से start करो, ठीक है न, उसके अलावा complete solve करो, identify करो, किस-किस तरह के questions आ सकते हैं, not just physical chemistry, organic, inorganic, KB questions अपने क numerical करने है, उसके अलावा, मैंने बोला, आपको calculation error नहीं करना है, ध्यान से करना है, ठीक है न, अभी से ही, आदर डाल लो, ध्यान से करना है, okay dear students, और जैसे कि आप जानते हो, यार, पूरे paper का 20% numerical वाला हिस्सा हो रहा है, तो डरने की ज़रूरत नहीं है, उस डर को खतम करने का कदम, आज ही आपको उठाना है, आज से ही शुरू करना है, यह नहीं कि मैं करना शुरू करूँगा, नहीं, आज से ही चालू कर दो, यार, confidence देखना आपका बढ़ता जाएगा, confidence आपका improve होता जाएगा, तो डरने की बजाए, काम शुरू करो, अभी से start करो, हमारे पास दिन कम है, और हर दिन बहुत-बहुत जाएगा इंपॉर्टन है, तो हजजा सकी हमेशे कहता हूँ, make everyday count, हर दिन, you know, जबरदस कर दो, ताकि finally वो दिन जब आएगा, you know, that day, judgment day जिस दिन आएगा एक तरह से, तो वो दिन आपका बहुत शान्दार जाएगा, okay dear students, so guys, I hope आप take care and love you all.